Hello dear students, last lecture में हम लोगों ने graphical interpretation of instantaneous rate of change देखा था। उससे पिछली क्लास में हम लोगों ने graphical interpretation of average rate of change देखा था। हमने जाना था पिछली क्लास में कि वाई एक्स ग्राफ को दो पॉइंट्स पर मिलाने वाली स्ट्रेट लाइन का स्लोप उन दो पॉइंट्स के बीच के इंटरवल के लिए average rate of change of y with respect to x बताता है। इसी तरह हमने जाना था कि वाई एक्स ग्राफ में किसी पॉइंट पर ड्रॉ किए गए टेंजेंट का स्लोप उस पॉइंट पर instantaneous rate of change of y with respect to x बताता है। इसी क्रम में हमने आपको एक क्वेश्चन दिया था कल की क्लास में, आइए उसको सॉल्व करते हैं। पिछली क्लास में आपको एक क्वेश्चन दिया था, क्या था क्वेश्चन पहले देखते हैं। क्वेश्चन कुछ ऐसा था कि ये डिस्टेंस कवर्ड था और इस एक्सिस पे टाइम था, ठीक है। ग्राफ कुछ यूँ बना हुआ था, ठीक है, ग्राफ कुछ ऐसा ड्रॉ किया हुआ था। आपसे कहा जा रहा था कि गेस द टाइम और instant when the instantaneous speed is equal to average speed till then. तो मान लेते हैं कि से this say this is the instant, desired instant means आइए इसको मान लेते हैं टी वन है ये, तो से यानी माना t is equal to T one is the desired instant. Say t is equal to T1 is the desired instant. Then बहादुरों ये बताइए कि instantaneous speed at time t is equal to T1 is equal to क्या होगा बताइए। अब जब स्पीड की बात हो रही है ना, तो स्पीड कुछ और नहीं बल्कि Rate of Change of, ये नहीं सोचिएगा कि Rate of Change चैप्टर में स्पीड कहाँ से आ गया। अरे स्पीड भी तो Rate of Change ही है। Rate of Change of distance covered with respect to time.
तो बहादुरों, instantaneous speed at time t is equal to T one कहाँ से आएगा? तो आपने सीख रखा है कि वही instantaneous rate of change find करने के लिए इस पॉइंट पे हम क्या करेंगे, टेंजेंट ड्रॉ करेंगे एक। तो ये लीजिए, मैंने एक टेंजेंट ड्रॉ कर दिया जो ग्राफ को t is equal to T one पे टच कर रहा है। ग्राफ को कहाँ टच कर रहा है? T is equal to T one पे, ठीक है। ध्यान से करना है कि ये ग्राफ को सिर्फ एक पॉइंट पे टच करे ऐसी लाइन आप ड्रॉ कर रहे हैं। This is T one, so t is equal to T one पे ये ग्राफ को टच करने वाली लाइन है। और मान लेते हैं कि ये positive direction of, uh, time axis से एंटी क्लॉकवाइज सेंस में मान लेते हैं कि अल्फा एंगल बना रहा है, तो क्या हो जाएगा, उसका स्लोप हो जाएगा टेन अल्फा, टेन अल्फा हो जाएगा। बहादुरों, यदि मैं डिस्टेंस कवर्ड को एस कह दूं और टाइम को टी कह दूं, ठीक है, तो अब जरा मुझे ये बताइए कि इंस्टेंटेनियस स्पीड एल्जेब्रिकली, ये तो ग्राफिकली हम बता रहे हैं, ऐसे ही बात कर ले रहे हैं, कुछ बात कर ले रहे हैं हम लोग, ये क्वेश्चन के सॉल्यूशन के लिए जो मैं अभी बात कर रहा हूं ये जरूरी नहीं है। तो आप जरा मुझे बताइए इंस्टेंटेनियस स्पीड एल्जेब्रिकली कैसे फाइंड करते थे, याद है ना कैसे करते थे? डिफरेंशिएशन मशीन के द्वारा। इसका मतलब ये टेन अल्फा किसके बराबर होगा, D S by D T, यानी first derivative of S with respect to T, that is first derivative of distance covered with respect to time T. चलिए ठीक है, अब देखते हैं कि एवरेज स्पीड कितनी होगी t is equal to T one तक। ये t is equal to zero है, तो एवरेज स्पीड यदि मैं आपसे पूछूं कि also average speed from t is equal to 0 to t is equal to t1 is equal to average speed कितना होगा, ठीक है। तो एवरेज स्पीड, स्पीड बोले तो पुनः average rate of change of distance covered with respect to time, यहाँ डिस्टेंस कवर्ड को आइए एस स्पेसिफाई कर देते हैं विथ रिस्पेक्ट टू टाइम बोले तो टी। अब बताइए बहादुरों कि एवरेज Rate of Change कैसे आता था, क्या सिखाया गया graphically average rate of change find करने के लिए? तो ग्राफ को इन दो पॉइंट, जिन दो पॉइंट्स के बीच हमको एवरेज Rate of Change बताना है, तो यहाँ पे टाइम इज इंडिपेंडेंट वेरिएबल, तो इंटरवल कौन सा है जिसमें हमको average rate of change of distance covered with respect to time बताना है? इंटरवल है t equal to zero to t equal to t one. तो इस इंटरवल में एवरेज Rate of Change बताने के लिए इन दोनों पॉइंट्स पर हम ग्राफ को मिलाएँगे। ये ग्राफ को हमने ये मिला दिया, ग्राफ को मिला दिया। तो ग्राफ को मिला दिया इन दो पॉइंट्स पर। अब देखिए ये एंगल बीटा है ऐसा मान ले रहे हैं, तो यहाँ average Rate of Change of distance covered with respect to time क्या होगा? From t equal to zero to t equal to t one, that will be tan beta. क्या होगा? Tan beta. अब जरा मुझे आप बताइए कि अब देखिए tan beta क्या हुआ, तो t is equal to T one से t is equal to, sorry, t is equal to zero से t is equal to T one तक के लिए एवरेज स्पीड हुआ क्या? Tan beta. और t is equal to T one पे इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या हुआ? Tan alpha. तो अब बताइए कि क्या अल्फा बीटा के बराबर है? Since here alpha is not equal to beta, आपको दिख रहा है सीधे सीधे कि अल्फा तो बीटा से बड़ा है, बहुत बड़ा है, दिख रहा है ना, ये अल्फा बड़ा है बीटा से। तो alpha is not equal to beta, so tan alpha, so tan alpha is not equal to tan beta and hence, और इस प्रकार जो हमने माना था कि t is equal to T one desired माने ऐच्छिक, डिजायर्ड माने ऐच्छिक, तो जो हमने माना था कि ये जो हम पॉइंट ऐच्छिक माने जो हम चाहते हैं, हम क्या चाहते थे, कौन सा समय चाहते थे, हम वो समय चाहते थे जिस समय इंस्टेंटेनियस स्पीड वही हो जो t is equal to zero से उस समय तक की एवरेज स्पीड हो, यानी t is equal to T one हमारा डिजायर्ड इंस्टेंट हो जाता यदि अल्फा और बीटा दोनों क्या हो जाते, बराबर हो जाते बहादुरों। तो hence t is equal to T one is, is not the desired यानी ऐच्छिक समय या तत्क्षण नहीं है, इंस्टेंट या टाइम। ठीक है, t is equal to T one वो तत्क्षण नहीं है, वो समय नहीं है जिसकी हम तलाश कर रहे थे। ठीक है, तो यहां तक आप वीडियो पॉज करके नोट करिए फटाफट।
अब देखिए एक बार फिर करते हैं, ठीक है। अब फिर से ऐसे ही गेस करते हैं एक दूसरा पॉइंट, ये टाइम एक्सिस और ये डिस्टेंस कवर्ड एक्सिस, ये हमारा ग्राफ। बहादुरों मान लेते हैं कुछ लोगों के दिमाग में ऐसे आ रहा होगा क्या कि सर एक काम करते हैं, यहाँ वाला जो पॉइंट है वो वही रहने देते हैं और एवरेज स्पीड के लिए हम ये टेंजेंट ड्रॉ कर दिए, तो ये देखिए आपका ये जो पॉइंट है यानी ये टाइम हमारा हो गया। ऐसे ही कुछ किसी के मन में आप में से, चूंकि इतने सालों से मैं पढ़ा रहा हूँ तो ऑफलाइन क्लासेस में जब घूम घूम के कॉपी चेक करते हैं तो देखते हैं कुछ बच्चे ऐसा भी कर रहे होते हैं कि यहाँ पे एक टाइम ले लिया टी वन और यहाँ पे एक टाइम ले लिया टी टू, या ये, ये पहले दिख रहा है आपको टाइम तो इसको टी वन बोल दीजिए, इसको टी टू बोल दीजिए। अब यहाँ पे वो क्या करते हैं कि यहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, ये देखिए फर्स्ट क्लास, यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। हो सकता है कि आपको मैंने पिछली क्लास में ये क्वेश्चन होमवर्क के रूप में दिया था, तो हो सकता है आप में से भी कुछ लोगों ने इसी तरह से ट्राई किया हो। अब देखिए, अब लॉजिक क्या होता है उनका कि सर ये एंगल, उन्होंने कहा कि मान लेते हैं कि अल्फा है, तो ये एंगल भी वो कहते हैं कि सर ये दोनों लाइनें लगभग, चूंकि मैंने इंटेंशन मेरा वही है, मैं चाहता जरूर वही था, अब चूंकि ये हाथ से डायरेक्ट खींचा हुआ है तो पैरेलल सा नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं कोशिश कर देता हूं कि पैरेलल जैसा दिखे, तो है ना। तो अब देखिए जब ये दोनों लाइनें पैरेलल दिख रही हैं तो वो कहेंगे कि भाई ये भी एंगल क्या है, अल्फा है। अब लीजिए ये टाइम हुआ टी इक्वल टू जीरो। अब वो क्या कहते हैं कि सर तो देखिए ना ये तो बराबर हो गया अल्फा अल्फा, या यूं कहें कि अगर किसी एक को आप इसको अल्फा कहते हैं या इसको अल्फा कहते हैं और इसको बीटा कहते हैं, तो लीजिए इसको बीटा कह लिया जाए। लेकिन here since here alpha is equal to beta, इसलिए अपना tan alpha is equal to क्या हो जाएगा, tan beta. अब ये tan अल्फा क्या है, तो tan अल्फा आप ध्यान दीजिएगा, tan अल्फा क्या है, तो tan अल्फा है instantaneous speed at time t is equal to T one. बहादुरों tan अल्फा क्या है, instantaneous speed at time t is equal to T one. और tan बीटा क्या है, tan बीटा है average speed from T is equal to from time t is equal to zero to t is equal to t is equal to T two. Tan beta क्या है? T is equal to zero से लेके t is equal to T two तक का एवरेज स्पीड है ना। और टेन अल्फा क्या है? T is equal to T one पर इंस्टेंटेनियस स्पीड है। और टेन बीटा क्या है? T is equal to zero से t is equal to T two तक का एवरेज स्पीड है। अब बताइए, क्या आपको यही वाला टी वन या टी टू चाहिए था क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि एवरेज स्पीड हम यहाँ पे टेन बीटा जो निकाले हैं वो एवरेज स्पीड है टी इक्वल टू जीरो से t equal to T two तक, और इंस्टेंटेनियस स्पीड हम बता रहे हैं t equal to T one तक। तो ये एक्सप्रेशन बिल्कुल सही है, tan alpha equal to tan beta. तो हमको मिला क्या? हमको मिला इंस्टेंटेनियस स्पीड, हमको मिला क्या कि instantaneous speed at t is equal to T one is equal to average speed from t is equal to zero to t is equal to T two. अब बहादुरों बताओ, क्या बात बनी? क्या हम जो चाहते थे वो समय मिला क्या? नहीं, ये तो कोई बात ही नहीं हुई, क्योंकि हम एवरेज स्पीड निकाल रहे हैं जीरो से टी टू तक, जीरो से टी टू तक, तो हमको इंस्टेंटेनियस स्पीड भी निकालना होगा कब? टी टू पर। हमको इंस्टेंटेनियस स्पीड कब निकालना होगा? टी टू पर, क्योंकि हम एवरेज स्पीड कब से कब तक निकाल रहे हैं? टी इज इक्वल टू जीरो से t is equal to T two तक। तो इंस्टेंटेनियस स्पीड, क्योंकि हमको कहा जा रहा है कि इंस्टेंटेनियस स्पीड जिस समय की हम निकाल रहे हैं टी इज इक्वल टू जीरो से उस समय तक की एवरेज स्पीड उसके बराबर होनी चाहिए। यानी जिस इंस्टेंट पर, जिस इंस्टेंट पर इंस्टेंटेनियस स्पीड बता रहे हैं, इंस्टेंटेनियस स्पीड जिस इंस्टेंट पर इंस्टेंटेनियस स्पीड बता रहे हैं t is equal to zero से उस इंस्टेंट तक की, उस इंस्टेंट तक की एवरेज स्पीड भी उतनी ही होनी चाहिए। ठीक है, तो अब बताइए क्या आप यहाँ पे t is equal to T one को डिजायर्ड इंस्टेंट कहेंगे या t is equal to T two को डिजायर्ड इंस्टेंट कहेंगे? तो आपका जवाब होना चाहिए हम सर हम दोनों में से किसी को भी डिजायर्ड इंस्टेंट नहीं कहेंगे, क्योंकि हम average speed t is equal to zero से t is equal to T two तक का बता रहे हैं और इंस्टेंटेनियस स्पीड टी वन पे बता रहे हैं। जबकि ये टी वन हमारा आंसर तब होता जब हम ये जो instantaneous speed t equal to T one पे बताए हैं, टी इक्वल टू जीरो से t equal to T one तक का एवरेज स्पीड, यानी ये ऐसी लाइन खींचनी थी, ऐसी टी वन पे ग्राफ को कट करती जीरो और टी वन पे।
तो उसका जो स्लोप है वो टेन अल्फा के बराबर होना चाहिए था, वैसा तो हो नहीं रहा। और टी टू तब हमारा जवाब होता जब ये जो लाइन हमने खींची है जो कि टेन बीटा एवरेज स्पीड बता रहा है टी इक्वल टू जीरो से T equal to T two तक का, तो हम क्या करते T equal to T two पे एक टेंजेंट खींचते ग्राफ पे, और वो जो टेंजेंट का स्लोप होता वो हमारा कितना होता, टेन बीटा होता, और वो तो हो नहीं रहा। यहाँ अगर मैं टेंजेंट खींचूं तो ये बीटा से बड़ा एंगल आएगा, और यहाँ यदि टी वन पे मैं ऐसे खींचूं average speed from T equal to zero से T equal to T one के लिए, तो वो अल्फा से छोटा एंगल आएगा, टेन अल्फा छोटा हो जाएगा, टेन अल्फा से छोटा हो जाएगा वो average speed from T equal to zero to T equal to T one. तो ना ही हमारा टी वन हुआ डिजायर्ड इंस्टेंट, ना ही टी टू हुआ। तो इस तरह से so here so here neither T one T is equal to T one nor T is equal to T two is our desired instant. ठीक है, फटाफट आप वीडियो पॉज करिए, नोट करिए और खूब ध्यान से इसको विचार करिए। अब आइए एक बार और गेस करते हैं और शायद इस बार हम लोगों को डिजायर्ड इंस्टेंट मिल जाएगा। ये हमारा डिस्टेंस कवर्ड वाला एक्सिस है और ये हमारा टाइम एक्सिस। बहादुरों, ये हमारा जो ग्राफ था। अब आप जरा सोचिए, शायद आप बात को पकड़ रहे हैं, कौन सा वो समय है जब instantaneous speed t is equal to zero से उस समय तक की, t is equal to zero से उस समय तक की एवरेज स्पीड के बराबर है, वो कौन सा समय है? बहादुरों, वो समय कुछ ऐसा होगा कि उस समय पर खींचे गए टेंजेंट का स्लोप और t is equal to zero से उस समय को मिलाने वाली सीधी रेखा का स्लोप दोनों क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो सीधी बात है, क्या हम t is equal to zero से क्यों ना उस समय पे यानी ग्राफ के ऊपर एक टेंजेंट खींच दें, ग्राफ के ऊपर एक टेंजेंट खींच दें। तो ग्राफ के ऊपर टेंजेंट, अब देखिए टेंजेंट तो आपको मैंने वेक्टर में बताया था, इसलिए ये देखिए सब टेंजेंट है, जो, जो भी ग्राफ को एक जगह पे टच करे वो क्या है, जैसे ऐसा है, यहाँ खींचना है तो ये ये ऐसा, ये देखिए ये टेंजेंट हो गया। तो ग्राफ को जिस पॉइंट पे कोई सीधी रेखा टच करेगी उस पॉइंट पे वो ग्राफ का क्या कहलाएगी, टेंजेंट कहलाएगी। तो हम क्यों ना t is equal to zero से ग्राफ के ऊपर टेंजेंट खींचे, तो प्रयास करते हैं। ये देखिए ये यहाँ टेंजेंट खींचाएगा, इस ग्राफ में एक ही जगह टेंजेंट हम खींच पाएंगे ग्राफ के ऊपर। बहादुरों ये देखिएगा, बहुत बारीकी से मैंने एक टेंजेंट खींच दिया है। ये ग्राफ है हमारा बहादुरों, ये टेंजेंट किस कहीं इस पॉइंट पे है बहादुरों। ये देखिए ये टाइम, चलिए टी वन टी टू ये सब हम मान चुके हैं, आइए इसको हम कह देते हैं टी थ्री या फिर टी नॉट, कुछ भी कह लीजिए। अब ये सीधी रेखा को थोड़ा हम आगे बढ़ा दें बहादुरों। ये बताओ अब मान लो कि ये एंगल है थीटा से, अब मैं पूछ रहा हूं तुम बताना, ये बताओ बहादुरों कि instantaneous speed, instantaneous speed at time t is equal to T three is equal to बताओ क्या होगा। Instantaneous speed at time t is equal to T three बताइए क्या होगा। तो instantaneous speed at time t is equal to T three होगा टेंजेंट का स्लोप, टेंजेंट का स्लोप। अब ये देखिए t is equal to T three पे टेंजेंट यही तो सीधी रेखा है, तो इसका स्लोप क्या है भाई, positive direction of time axis से एक्स एक्सिस ये क्या है, टी एक्सिस है, बोले तो टाइम एक्सिस है, तो उससे एंटी क्लॉकवाइज से कितना एंगल बन रहा है थीटा, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा tan theta. अब जरा मुझे बताइए, also here average speed from t is equal to zero to t is equal to T three, बहादुरों बता देना t is equal to zero से t is equal to T three तक एवरेज स्पीड क्या होगा बताओ। तो t is equal to zero और t is equal to T three पर ग्राफ को मिलाने वाली सीधी रेखा का slope t is equal to zero से t is equal to T three के बीच के इंटरवल के लिए एवरेज स्पीड बताएगा, बोले तो average rate of change of distance covered with respect time बताएगा। तो यही तो वो लाइन है जो ग्राफ को दो बिंदुओं पे मिला रही है। This straight line is tangent to this graph at T three as well as this straight line itself joins the graph at points t is equal to 0 and t is equal to T3। यानी t is equal to T3 पे ये लाइन ग्राफ पे टेंजेंट भी है और ग्राफ को t is equal to 0 और t is equal to T3 पे यही लाइन मिला भी रही है।
तो इसलिए एवरेज स्पीड भी हमारा क्या हो जाएगा, tan थीटा। मजा आ गया। T is equal to zero से t is equal to T three तक एवरेज स्पीड भी tan थीटा और t is equal to T three पे इंस्टेंटेनियस स्पीड भी tan थीटा। बोले तो जिस इंस्टेंट पे इंस्टेंटेनियस स्पीड tan थीटा है उस इंस्टेंट तक की एवरेज स्पीड भी tan थीटा है। यानी t is equal to T three पे इंस्टेंटेनियस स्पीड भी tan थीटा और t is equal to zero से t is equal to T three तक की एवरेज स्पीड भी tan theta. So the desired instant is, so the desired instant is what, t is equal to T three. यानी यही वो समय है, हमने गेस करके पकड़ लिया टी थ्री, ग्राफ के ऊपर वो समय यहाँ पे है। तो दिस इज आवर आंसर। अब आप कहेंगे सर आप कैसे पहुँच गए, तीसरी बार आपने तुक्का लगा और आप यहाँ पहुँच गए। बहादुरों, कोई किसी को अगर बात जल्दी ना समझ में आए तो वो पाँच बार में पहुंचेगा, लेकिन लास्टली करना तो उसको यही पड़ेगा और दूसरा कोई पॉइंट नहीं होगा इस पे, कोई दूसरा समय नहीं है जिस समय पे instantaneous speed t is equal to zero से उस समय तक की एवरेज स्पीड के बराबर हो। ठीक है, so this was a brilliant question, one of the best possible problem related to rate of change and, uh, especially graphical interpret related to graphical interpretation of rate of change. इससे बेहतर क्वेश्चन नहीं हो सकता था हमको Rate of Change का ग्राफिकल इंटरप्रिटेशन समझने के लिए, Rate of Change को ग्राफिक, ग्राफिकली समझने के लिए, ग्राफिकली इंटरप्रेट करने के लिए इससे बेहतर क्वेश्चन नहीं हो सकता है। जरूरत महसूस हो रही हो तो इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन को जो मैंने आज समझाया है इसको एक बार और देखिए, जरूरत हो तो एक बार और देखिए, और तब तक देखिए जब तक बेहतरीन ढंग से आप इसको समझ न जाएँ। मुझे उम्मीद है कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स एक बार में ही इस बात को अच्छी तरह समझ गए होंगे, और ऐसी भी मुझे उम्मीद है कि आप में से बहुत सारे लोग ने पहले से ही ये टाइम बिल्कुल सही गेस कर रखा होगा। ठीक है, तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। अब बहादुरों हम लोगों का अगला टॉपिक है maxima minima, and this topic is the last topic of this chapter, Rate of Change. Rate of Change का आखिरी टॉपिक है, and, uh, this topic is also strongly connected, very strongly connected with graphical interpretation of Rate of Change. यानी जो आपको पीछे बात बताई गई कि ग्राफ के किसी पॉइंट पर खींचे गए टेंजेंट का स्लोप, ध्यान रखिएगा, बिल्कुल कभी भी नहीं मिस होनी चाहिए बात यह कि ग्राफ के किसी पॉइंट पर खींचे गए टेंजेंट का स्लोप उस पॉइंट पर instantaneous rate of change of dependent variable with respect to independent variable बताता है, और ग्राफ को दो पॉइंट्स पर मिलाने वाली स्ट्रेट लाइन का slope average rate of change of dependent variable with respect to independent variable बताता है। फॉर टाइम बीइंग समझने के लिए ऐसे डिपेंडेंट वेरिएबल को y और इंडिपेंडेंट वेरिएबल को आप x कह सकते हैं। तो dy by D x अगर आपको ग्राफिकली बताना है तो कैसे बताएँगे? टेंजेंट के स्लोप को dy by D x कहेंगे, instantaneous rate of change of y with respect to x। और यदि delta y by delta x बताना है, यानी average rate of change of y with respect to x बताना है, so that will be found by just getting the slope of straight line joining the graph at two points. ठीक है, तो मैक्सिमा मिनिमा हमारा अगला टॉपिक है और ये हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज के लेक्चर में बस इतना ही। जो क्वेश्चन आपको कराया बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और बहुत स्ट्रांगली समझने के लिए इसको आपको एक दो बार इसको अगर रिवाइज करने की जरूरत हो तो रिवाइज करिए, वापस से देखिए, and then we will move ahead with this topic. Hardly एक लेक्चर का ये टॉपिक है और एक क्लास में ही बात खत्म हो जाएगी। अगला क्लास, अगली, अगला लेक्चर हमारा एक घंटे या उससे ऊपर का होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you very much.